चलिए देखते हैं एकदम न्यू चेप्टर सेट ओफ एंड केरी फॉरवर्ड पहले तो मतलब समझेगे चैप्टर का जैसे हर चैप्टर में हम करते हैं जैसे हमें मतलब समझ में आ जाएगा चैप्टर का फिर इसके उक अंदर क्या है वो करेंगे सर ये चैप्टर ठेटिकल है या प्रैक्टिकल है तो मैं कहूंगा 90 percent ठेटरी है और 10 percent परैक्टिकल है लेकिन इस चैप्टर से कभी भी practical question नहीं पूछा जा सकता maximum आपका theoretical portion ही पूछा जाएगा सर इस chapter को section 70 से लेके 80 तब बताया गया है और वो cover किया गया है हम एक एक करके पहले समझ लेते हैं set of का मतलब क्या होता है basically set of का मतलब होता है minus plus करना set of का मतलब है sir minus plus करना carry forward का मतलब आगे ले जाना सर ये concept आया कहां से अभी देख लेते हैं देखो एक example लेते हैं एक्जाम्पल में मानते हैं कि मिस्टर राम है और जो मिस्टर राम है ना ये हुँए अ? मिस्टर राम् ये हुआर दुटू थू टू थू टू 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 के अंदर इसने क्या करा एक बिजनस स्टाट किया और सर बिजनस की बात करें तो बिजनस किसी भी चीज का हो सकता है एक बिजनस स्टार्ट किया और उस बिजनस से स्टार्टिंग वाले बिजनस में ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या देखोगे कि लॉस होने के संभावना या फिर प्रॉफिट के लिए तो सोचते भी नहीं है इसने बिजनस स्टार्ट किया और बिजनस के अंदर इसको लॉस हुआ मान लेते हैं पचास हजार अब फिर अगला साल आया नेक्स्ट ये अगेन इसका बिजनस चल रहा है अभी भी इसने सोचा अभी स्टार्टिंग में तो लॉस होगा क्योंकि जब भी बिजनस स्टार्ट करते हैं तो कभी भी सोचेगा है कि अगर लॉस होगे तो क्या करेंगे तो वह बिजनस करी नहीं सकता उसे तो हटाईगी दो कि business line में है वो business वही वेक्ति कर सकता है जो पहले सोच ले जो ऐसे भी business है capacity के साब से माल लो एक छोटा business start करते हैं और 2 lakh रुपे तो आप ये मान के चलो इस 2 lakh को जब तक मैं 0 नहीं करूँगा बिजनस बंद नहीं करूँगा बिजनस के अंदर पहले सबसे पहले आप ये कोसिस करो कि पैसे कैसे हमारे बरबाद हो से मतलब कि वह investment खतम हो जाए तब ही हम कर सकते हैं इसने हार नहीं माना और continue रखा business और सर बिजनस में इसकी हिम्मत की वजए से अगले साल 3 lakh रुपे का profit हुआ और business की मैं बात करूँ ना तो XYZ लिमिटेड है सर XYZ लिमिटेड बनाया है इसने और मैं आपको बता दू company में company के अंदर कोई slab rate नहीं होता इनको सीधा का सीधा 30% सरकार को tax देना होता है चाहे एक रुपे भी कभाए अगर यह 100 रुपे भी की profit दिखाएगा ना तो 30 रुपे सरकार को देना है company का यह rule होता है 30 और 25 अलग अलग rate है turnover के उपर depend करता है 200 करोड से उपर का 30% 200 करोड से नीचे का आपका 25 ऐसा rate है लेकिन हम अभी उस पर नहीं जाते हम सीधा देखते है 30% rate मैं एक ही class लूँगा जिसके अंदर सारे rate कवर कर लूँगा मैं जिसके capital gain के हो चाहे lottery के हो सब के rate देख लेगा तो अभी मैं जो बता रहूना बस आप यह मानके चलिएगा कि हाँ यह rate है ठीक है तो एक रुपए भी कमाएगा तो पैसे देने पड़ेंगे इस साल जब profit कमाया कितने रुपए का इसने इस duration में यहां पर government तो सो रही थी government ने देखा भाईया Mr. Ram तुझे loss हुआ हम में मतलब नहीं है यहां पर government active हो गई government ने कहा राम भाई तू मुझे text दे और इससे text का notice भी भीज़ दिया कि 3 लाख multiply by 30% that is 90,000 रुपीज आप मुझे text दो notice आ गया इसके पास loss के time पे इससे कुछ पूछा ही नहीं गया जब profit हुआ तो इसके पास notice आ गया कि तुम मुझे इसके उपर text दे दो अब भाई राम जो है उसे ज़्यादा knowledge है नहीं बिजनस का मतलब के text department वगरे कि जायद से ज़्यादा businessmen को अपने business की knowledge होती है text वगरे के knowledge नहीं होती है इसलिए तो वो किसी text consultancy वगरे को hire करते है अब इनको जब इसको बोला गया तो इसने बोला भाई मैं तीन लाग पर तो नहीं दूँआ टेक्स बोला क्यूं तीन लाग आपके profit है बोला भया तुम तो बहुत तेज निकले जब profit हुआ तो तुम आ गए loss में तो तुम नहीं आए इसने का लॉस के अंदर मेरा क्या रहेगा फिर लॉस में तो आपने मेरा कोई help भी नहीं किया इसका मतलब सर्थ उसके बाद गौर्मेंट ने बोला अच्छा तुम्हारा पीछे का loss भी था क्या बोला हाँ loss था मेरा पीछे का बोला दिखाओ डिटेल बोला पचास अजार का loss था पिछला पीएंडल बैलेंशेट दिखाया बोला चलो एक काम करते हैं तुम्हें तो ये वाला loss हमने अगले साल इस्तमाल कर लिया तो जो loss हम अगले साल इस्तमाल करेंगे यानि लेके जा रहे हैं that is carry forward इस concept को बोला जाता है carry forward जब एक साल का loss होता है वो अगले साल profit में से adjust किया जा सकता है और इसमें से जब हमने यह adjust कर दिया ना minus कर दिया that is setup तो पहले समझ यह carry forward का मतलब क्या है और setup setup का मतलब पुराना कोई loss है उससे हमने minus कर दिया समस्या यह आती है यहां पर सर इसका तो business सा बिजनस से minus कर दिया लेकिन जरूरी नहीं है कि राम सिर्फ business करे राम जॉब भी कर सकता है business भी कर सकता है घर से भी क्राह सकता है मतलब multiple जगह से इसके पास पैसे आ सकते हैं multiple जगह से इसके पास पैसे आ सकता है तो जब multiple जगह से इस पर पैसे आ सकता है तो ऐसे situation में क्या होगा सर ऐसे situation में इसका जब multiple जगह से मैं कहा रहा हूं कि पैसे आ सकता है तो अब government confused हुआ government ने रूल बनाए है कि भया इस वाले से अगर सेलरी वाले को सेलरी वाले से करेंगे हम और हाउस पोपर या इसके उपर तो बैसिकली सेट अप एंड केरी फॉर्वड में आपको सिखाए जाता है नत्ति यह चैप्टर से बताता है सेरा मेरा लास हो गया बिजनस से और या फिर पिछले साल का मेरा बिजनस का लोस पड़ा हुआ है तो क्या मैं तीसरे साल की बात करें इसका तो है स्क्राहर But How about नौकरी अएज़ coronavirus भी improvement에 नहीं लोख से भागा है ये तो नहीं असके बिजनस में क्या हुआ ध्यान नहीं दिया इसने बिजनस में सर बिजनस में 2 लाग का लॉस हो गया बहुत यह गया घार से और के तीन लाग रुपए गर्वर्मेंट को बोलते हैं ले ले तुछ और तुम्हारा इंकम तो सेलरी से है और नुकसान बिजनस से तो इन दोनों को माइनस करने नहीं देगा यह रूल बनाया गया ऐसे किस किस चीज पर कैसे रूल होंगे वह रूल इस चप्टर में सिखेंगे तो पहले तो चप्टर का बैग्राउंड पता चलना चाहिए तो हम सबसे पहले यह समझ में आ गया सेट आफ माइनस प्लस करना और केरी फॉरवड मतलब जो लॉस आगे ले जाएंगे अब इसकी भी लिमिट दी गई ऐसा नहीं है कि यह लाइफ टेम तक आगे ले जाओगे आपका आठ साल चार साल हर चीज का अलगा अलगा तो हम सारे इस चप्टर के अंदर डिसकस करेंगे इसी में हमने बोला 70 से स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम करते हैं section 70 और इससे पहले कुछ बाते हमें पता होना चाहिए अगर मैं कहूं के heads of income head of income अगर मैं आपसे पूछता हूं heads of income कितने हैं बताइए पांच तो sir heads of income आपने बता दिया सही जवाब और अगर मैं पूछू source of income कितने हैं तो इस सोर्स ओफ इंकम इस सोर्स ओफ इंकम अनलिमिटेड अब देखे समझ यह कुई confusion मत क्योंकि किताब के अंदर मैं language जो देख रहा हूं और जो given है किताब के अंदर उस language से मैं बिल्कुल भी मतलब के मुझे लगता है बच्चों को इससे आसान तरीके से इस तरीके से घुमाँके उन्होंने बोला हुआ है कि उसको समझने समझने में टाइम लगे और बच्चे को समझ में आ जाता है कई छीज़े ऐसी होते जाता तो मैं सीधे तरीके से लेके चल रहा हूं फिर बुक की language आपको सीधा समझ में आ जाएगा जो बच्चे बख पर है हैड्स ऑक्लाइप ही लगール है कि दूसरा होता है मार ह। ऑपर नीचे हो जाए प्रफ ऑफ दर सोय अब सोर्स का मतलब क्या है सर अब मैं Serve सूर्स इंकम कहाँ कहा से कमाया जा सकता है सोर्स सूर्स आफ में बसक्रेविन ने टो इसमें कुम सा है वैनये बिजनस में कि गई बैसने बिजनस अब देखना बिजनस है यानि एजूकेशन मान लेते हैं मेरा स्टॉक मार्केट शेयर मार्केट का है मान लेते हैं मेरा क्लॉथ का है मान लेते हैं मेरा बुक्स का है मान लेते हैं मेरा स्टील का है तो सर देख रहे हो और इसके अलाबा बस इतने ही हो सकते हैं और भी हो सकते हैं और सबुक्राइज का नमक से ले चाई पता नहीं क्या किया कार बहुत सारे सीमेंट बहुत सारी चीज़ है उसके तो सोर्स इंकम तो ही सुर्स आफ इनकम कितने हो सकते हैं agradecer house property में मैं बात करो तो मेरे पांच पकान है तो मेरे पास कितने source of income हो गये हैage अगर पूंचा जाए तो क्या होका हमारा 5 source पूछा जाए तोное नहीं है फ्क ölenhew यह डिफरेंस सोर्स है के अब हमारी शेयर मार्किट का आपको पता शेयर मार्किट में मेरा पचास अजार रुपे का नुकसान हो गया और मेरा एजुकेशन का बिजनस है वहाँ एक लाग का फाइदा हुआ कि ऐसे सिचुएषण में जो मुझे करना होगा न वह 50 में से माइनस कर देंगे इसमें से पचास पे करना यानि आपस भैं यह दो नो मैनस होगे क्का एक हैड और दوسरे एक हैड के अदर एंदर हमने कुछ कर दिया माइनस प्लस एक हेड के अंदर तो ऐसे सिच्वेशन को बोला जाता है आपका इंट्रा है अब देखों यहां पर मेरा हाउस प्रॉपटी से पांच लाख रुपए का मेरा लॉस है और मान ले थे मैं कैवाच ले रró 가장 और मानलेते मेरा से इस दो लाक रुपए और बिजनस के स्वालाओद करतीए कि कि तेक्स थे के इंदोनों में टीफρεंस नज्हार आ रहा है कुछ क sólo किया नगारों किया रा रहा है मैं भी बताता हूं हो रगाटा इस को इधर कर यहां पे minus plus यहां भी हुआ और यहां भी minus plus हुआ है अब ध्यान से देखे तो minus plus यहां भी हुआ और यहां भी हुआ फरक है यह है कि यहां पे same head के अंदर minus plus हुआ है और यहां पे head बदल दिया गया समझे लो difference यहां पे क्या कर दिया गया head बदल दिया गया तो जो इस तरीके का काम करेंगे न उसे बोलेंगे इंटर हैड सेट ओफ इंटर हैड इसको बोला जाएगा सर इंटर हैड सेट ओफ तो सबसे पहले आपको यह वर्ड क्लियर है क्या आपका इंटर हैड सेट ओफ और इंटर हैड में क्या होता है सेम के अंदर ही हमारा माइनस प्लास कर दिया जाता है और इंटर हैड में क्या होता है बदल जाता है तो पता एक्जान के अंदर जो आपका Northern लिखना है यारी में कहा जाएगा वन हमारा कोई भी लौस सेतब हो हtv जाता है दूस्रे आपका दूसरे सोर्स ओप इंकम से जब भी मैंने किसी लौस को सेट आफ किया दूसरे स्व इंकम से तो बता मैंने कहा जब कोई लौस्ट मुई सेथ सेफ योप अभी आपने जी California मैने अभी आपने जैसे बच्कको को मैंने दिखाया था कि बहुत यह कहता है और बिजनस माइनस नहीं हो सकता है यही तो रूल सीखेंगे इस चप्टर के अंदर 7770 है 71 तो पूरी सीरी सीखेंगे तो जो चीजे मैंने पहले बताया कि यह चीजे हो सकता मैं बोलूगा नहीं होता स्पेसिफाइड अगर बिजनस हो तो जो कि 35 AD के अंदर हो तो मैं सारे रूल सिखाऊंगा तो पहले तो आप देखो जितना मैं बता रहा हूं उतना यहां तक कि क्लास के अंदर हमें सर यह समझ में आ गया कि इंट्राहेड का मतलब उसी से होगा और इंटरहेड का म हमारे इंकम टेक्स का सेक्शन सेवेंटी आज लिखा हुआ लेके नहीं आये कोई बात नहीं लिख देंगे यह हमें सेक्शन सेवेंटी सिखाता है इंट्राहेड सेटॉप सेक्शन सेवेंटी क्या सिखाता है इंट्राहेड सेटॉप अब इंट्राहेड सेटॉप का मतलब पर एक्जाम्पल हमारा बिजनस है से एक बिजनस हमारा स्टील का है स्टील के बिजनस से प्रॉफिट कमाया 5 लाख क्लॉट के बिजनस से प्रॉफिट हमारा नहीं हुआ लॉस हो गया तीन लाग टैटेस हम टेक्स दे देंगे किस पे दो लाग पहला एक्जामपल मैं एक्जामपल लेता जाऊँगा आपको समझ में आ जाएगा तूसरा एक्जामपल प्रॉफिट हुआ पांच लाग और प्लॉट से हमारा लॉस हुआ छे लाग नाव एक लाक रॉपे का लॉस है इसे हम कर देंगे केरी फॉर्वर्वर्ड लाग लॉपे केरिफॉर्वर्ड यानि यह आगे चला जाएगा पहले तो यहां तक देखे सर ऐसा भी हो सकता है एक्जामपल नमबर फ्री हुआ यह मेरे क्लॉफ के बिजनस से लॉस है कि चार हजार यह चालिस हजार और मेरा स्टील के बिजनस से हमारा लॉस है कि पचास हजार डैन अब क्या होगा कि नब्य हजार क्या हो जाएगा कि कैरी कि नब्य हजार क्या हो जाएगा कि कैरी पहले हम सीख रहें इंटर हैड सरी इंटर हैड सेट अफ ठीक है न यानि सर अब यहां पर आप देखो गे एक्जामपल में कि मेरा एक ही बिजनस और बिजनस से बिजनस को सेट अफ करने के बाद इसके बाद मैं इसके रूल हाना इसके बाद अगला एक्जामपल देखते हैं यहीं ले लेते हैं ताकि कंपेरिशन में मुझे ज़्यादा आसानी है अगला है सेक्शन टि- इन इंटर हेड़ सेटोफ एट इस इंटर हेड सेटोफ सर क्या होगा इंटर हेड सेटोफ जैसे मैंने बूला मेरा बिजनस है और फ्लॉस का बिजनस है इस से 4 लाक रुपए का लॉस और हाउस प्रोपर्टी से मेरा इंकम है 6 लाक का लौ मुझे टेक्स देना होगा मुझे दो लाग देखिये मैं इंटर हेड में उसी को भी लूँगा जो की इंटर हैड सेट उसकता है उसी के हिजामपल लोंगा और रूल तो हम देखेंगे पहले हम एक बाड़ समझ जाए अच्छे से के इंटर और इन्टरा क्या है और इसके रूल क्या है कि एक्षामपल नंबर टू, सॉरी, वन कि सरे इंचामपल नंबर टू मेरा बिजनस से लॉस है 40,000 और बिजनस से लॉस के बाद दूसरा बिजनस है हमारा बिजनस टू जहां से प्रॉफिट है हमारा 50,000 और एच्पी वन से मेरा प्रॉफिट है 80,000 और एच्पी टू से मेरा लॉस है 4,000,000 अब यहां पर क्या होगा अल्टिमेटली एच्पी से जो लॉस माना जाएगा कितना माना जाएगा एच्पी से लॉस पहले तो हम बिजनस से प्रॉफिट निकाल लेते हैं चलिए बिजनस से प्रॉफिट यह बिजनस से क्या कर रहा था मैंने लॉस कर रहा था प्रॉफिट यह भी प्रॉफिट यह भी प्रॉफिट नहीं यह लॉस है यह प्रॉफिट है तो कितने आगे हैं प्रॉफिट यहां पर प्रॉफिट और यह क्या है तो तीन बीस हमारा है तीन दस का लॉस होगा और यह केरी फॉर्ण तो सर जो इंट्राहेड और इंट्रहेड समझ में आ गया रूल क्या कहता है पहला रूल रूल कहता है सर पहले आप नंबर वन पे करेंगे इंट्रहेड सेट अफ नंबर दो पे आप आएंगे इंट्रहेड सेट अफ अगर इफ बैलेंस बचा देन केरी फॉर्वर्वर्ड देन केरी फॉर्वर्वर्ड पहला रूल यही कहता है कि सर सबसे पहले इंट्रहेड सेट अफ फिर आपका इंट्रहेड सेट अफ कुछ बचा तो केरी फॉर्वर्वर्वर्ड एग्जाम्पल मेरा स्टील बिजनस से प्रॉपेट चारला क्लॉथ बिजनस से लॉस तील और मेरा हाउस प्रॉपेटी से हाउस प्रॉपेटी से प्रॉपेट हाउस प्रॉपेटी से प्रॉपेट तीन लाग या फ़र हम एक्जामपल थोड़ा चेंज कर दें हाउस प्रॉपर्टी से एक लाग प्रॉपर्टी ठीक है इसके आंसर दो आप्शन हो सकते हैं आप जो कर सकते हैं अप्शन हो सकते हैं और और इसको इसको सेट अफ कर देते हैं कि तो अगर इन दोनों को आपस में माइनश कर देंगे हम तो बचेगा कि अधो लाग और दो लाग यहां से सेट अफ कर देते हैं यानि मैंने क्या करा कि लॉस बिजनस तीन लाख और इसको माइनस कर दिया किससे एचपी के प्रॉफिट से एक लाख तो अल्टिमेटली दो लाख रुपे का क्या आया लॉस इसके बाद कोड़ा उपर करते हैं इसको इसके बाद हमारा बिजनस फिर से बिजनस प्रॉफिट भी है ने एक और बचा हुआ कितने का चार लाख बचा कितना चार लाख यह नेगेटिव है बचा कितना दो लाख का यह प्रॉफिट कि इसके उपर हमें सरकार को क्या देना है एक और ऑप्शन देखिए देखें कुछ चैप्टर है बस आप साइलेंट हो के ध्यान से सुनते जाएए सब समझ में आ कुछ नहीं रहता रखा है दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है जो आप लेंगे हो नहीं सकता जो आप ले लेते हैं कई बार उसकी बात पर रहा हूं मैंने कहा बिजनस प्राफिट कितने चार लाग अब बिजनस लॉस दो लाग बिजनस लॉस तो अब यहां कितने बच गए दो लाग क्या बचा दो लाग यह अब इसके बाद हमारा हाउस प्रॉपर्टी मेरा यहां गलत कर दिया कि यह तीन लाग है यह गलत तभी क्योंकि आंसर तो सेमिया अची यह आगया है एक लाग एच पी प्रॉफिट एक लाग यानि टोटल टेक्स देना है हमें है दो लाग हाला कि आप जब देखोगे न इसको तो फरक क्या पड़ता सरकार के पास यहां भी कितने रुपे का टेक्स जा रहा है कि दो लाग आपके पास दोनों आप्शन यहां पर देखिए यहां पर भी देखेंगे तो सरकार के पास टेक्स जा रहा है सर दो लाग रुपे का और यहां पर भी देखेंगे तो सरकार के पास कितने का टेक्स जा रहा है सर दो लाग का लेकिन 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 आप अगर ध् दूसरे पर जाईए आगर इस तरीके से नहीं चलेंगे तो आप गलत कर रहें यानि देखा जाए तो इसने सबसे पहले अपने आपको नहीं देखा कि दूसरे हैड में घुसके पहले सेट अप कर लिया जबकि इसको प्रायरेटी बेस पर किस पर करना चाहिए था यानि सर यह सबसे पहले बिज्नस और बिज्नस आपस में मिल गए उसके बाद फिर फूल्स को यह वाला क्या है करना करना يعlords को पता हुए फिर तो लाश्ट में बस एक चार्ट बना रएक उसके इंदर करना यह यहां तक सेटफ़ करना है उसके रूल बताने और कुछ ज्यादा है नहीं फ़ले यह समझ में या नि हम और यह सारे जो मैंने बाते ही आपको अभी पहले यहां तक समझ में आगे चलिए एक एकसाम्पल और हो जाए एकसाम्पल और ले लेते हैं एकसाम्पल टूर एकसाम्पल तूर एकसाम्पल टूर है एच पी से प्रॉफिट अब चारला बिजनस से लॉस दो लाज ऐसा क्यों नहीं होगा मैं अभी आपको बता हूँ आ बिजनस से लॉस जो ब्रैकेट कर रहा हूँ न समझ जाएगो लॉस है मैं लिख नहीं पाया है यहां पर तो लॉस और एच पी टू से प्रॉफिट यह लॉस एक लाज ठीक है सर यहां पर पताईए क्या होना चाहिए आंसर क्या होना चाहिए आंसर तो पता है सर एक लाज आएगा लेकिन सबसे पहले जब हम करेंगे तो क्या करें पहले हम लॉस उसका देखेंगे सेम हैड वाले का हम सोलूशन जो होना चाहिए इसका एच पी वन से प्रॉफिट और सब से च्पी 2 से है लाउस आएगा कि एक लाख पहले अब बच्छा कितना है भी यहां से हम लेंगे पीजनेस कि बिजनस एक लाग का लॉस्ट बचा कितना है दो लाग दो लाग पर क्या जाएगा ब दो यह बचेगा यह गलत कर दिया है का दो आना था अच्छा बिजनस का लॉस्ट दो लाग है तो कितने बचे एक आप मुझे बताईए अगर मैं ऐसा कर दूँ कि आप मुझे बताईएगा कि अगर मैं ऐसा करूं कि सर कैसा करोंगे जैसे मैंने करा एच पी है एच पी से कि प्रॉफिट कि चार लाग लेस बिजनस से लॉस बचे दो लाग और फिर एच पी टू से बचा एक लाग तो क्या दोनों सही है दूसरे वाला जो मैंने किया यह वाला यह गलत है क्योंकि इसके इंदर आपने रूल को क्या कर दिया ब्रेक कर दिया रूल क्या कहता है सर सबसे पहले इंट्रा फिर यह वाला सर गलत हो गया और यहां पर इसी तरीके से यह वाला गलत हो गया यहां तक समझ मैं एक स्टेप और आगे चलते हैं कि इसने कहा कि स्टेप नंबर वन रूल के अकॉर्डिंग सरे स्टेप नंबर वन परस्ट क्या करना इंट्रा है नंबर टू फिर करना है हमें इंटर हैड नंबर थ्री बैलेंस अगर बचा तो कैरी फॉर्वर्ड इस रूल के अंदर लॉमेकर ने लिखा यह वाला काम स्रेफ करन्ट इयर में कर सकते हो इससा समझाने करन्ट इयर में इसका मतलब और वन्स लॉट्स केरी फॉर्वर्ड नॉट भी सेट टॉप प्रॉम अधर हैड लॉमेकर ने यह वर्ड लिख दिया इसका मतलब एक एक्जाम्पल देखे सब कुछ समझ में आएगा कि मैं बात कर रहा हूं 2020 की लॉगडाउन की दूरेशन की लॉगडाउन में तो पता यह बिजनस का हाल बहुत खराब था हाउस प्रॉपर्टी से कहां इंकम सारे भाग गेते कि रहएदार को एक लात रुपे का लॉग्स बिजनस थोड़ा बहुत चला पैसे चल नहीं रहा छीता था बसताक सबंचे का चल रहा था तरह जो कि उखंशे से से चार crowded का और को छुकिम उखक सबीकही ब। रहा है है इसके बाद करहिए एक और बिजनस है जहां से छे लाक रुपए का लॉस हो गया यह कहानी है हमारा 2020 के 2020 का सोलीशन मैं पता है क्यासे करूंगा सबसे पहले इंट्रा फिर इंटर 2020 में तो सबसे पहले बिजनस दो यह तो पहले बिजनस ले ले लिए बिजनस चार लाक और फिर बिजनस जो लॉस वाला बिजनस है 6 लाक इसको नमबर वन बचे कितने दो लाग का लाउस अब आजाते हैं एक प्रोपर्टी सर हाउस प्रोपर्टी में एक लाग का लास लास जोड़के 3 लाख नहीं होना देखो लास प्रॉफित तो हो सकता है लेकिन एक बात ये भी याद रखना लास लास जूड़के बन दो सर यह हुआ यूँ यह काम करते हैं न एक पी से लॉस ना करके प्रॉफिट कर देते हैं थोड़ा अच्छा सा एक्जामपल बन जाएगा हमारे ठीक है यह तो अपने हाथ में हमारे एक लाग का प्रॉफिट कर दिया ठीक है एक लाग रुपय का मैं कहूंगा लॉस किससे हुआ यह और केरी फॉरवड कर दिया एक लाग यह कहां नहीं थी है नहीं अभी सारे रूल देखिंग अभी बेसिक बेसिक सब्सक्राइब करने तो बस फिर एक बार रूल चार्ट में समझा देंगें बात ही खता मैं चलिए दो हजार इक्केस में पहुंचे अच्छ पी से तीन लाग विजनस से लॉज दोला विजनस से लॉज दोला विजनस से विजनस टू से लॉज है या दोई बिसनस रखते हैं ज्यादा कोंप्लीकेटविड करता हैं अब ढीरे-दीरे करें यह कहानी है इस बार की अब सर पिछला लॉस भी आगे सेट अफ होना चाहिए रूल तो यही सीखा है अमने आंसर आंसर सर एच्पी से प्रॉफिट तेन लाग बिजनस से लॉस दो लाग प्रॉफिट बचा एक लाग अब एक लाग का प्रॉफिट बचा पिछला लॉस भी हमारा एक लाग का तो अगर मैं चाहूं कि मैं यहां से लेस कर दूं लास्ट येर बिजनस लॉस एक लाग और सरकार को इस बार मैं नहीं चल सकता है सिर्फ एच्पी बिजनस यानि इंट्रा हेड में जंप मारने का पर्मीशन सर्फ करण्ट येर के प्रॉफिट लॉस यहां पर जो आंसर आएगा आपका इसके अंदर आपको एक लाक रॉपए पे टेक्स देना होगा और यह लॉस कि अगर यहां पर बिजनस प्रॉफिट होता है ना क्योंकि ये वारा जो प्रॉफिट एक किसका है और लॉस किसका है पिछले साल का यह दोनों अपस में सेट अफ नहीं लेकिन अगर यह अभी मैं दूसरे एक्जामपल में ले लूँगा अगर बिजनस का होता है तो हो जाता तो सर हमारा फिर से अगें लॉस हो गया किरी फॉर्वर्वर्ड कितने का कि एक लाग समझ में आ रहे हैं तक कि अ कि अ कि चलिए सर 2022 में आ गए कि सर एच पी से कि एच पी से प्रॉफिट कि तेन लाग कि बिजनस से लॉस कि तीन लाग और बिजनस से कि प्रॉफिट छे लाग यह लॉस है और यह प्रॉफिट है अंसर छे लाग रुपे अंसर सर यहां क्या करेंगे कि सर सबसे पहले बिजनस बिजनस है कि बिजनस कि बदल देते हैं थोड़ा कि नहीं चलिए अच्छे लाग रहने दीजे कुछ बच्चों ने जीरो बोला तो फिर इसलिए मैं रुप गया कि सर बिजनस से प्रॉफिट कि लेस कर देंगे लॉस बिजनस से कितने इस्टिल प्रॉफिट कितने का थीन लाक रुपे का प्रॉफिट है और अब इसमें से हम माइनस करेंगे सर लास्ट येर लिख रहा हूं वैसे केरी फॉरवर्ड होता है केरी फॉरवर्ड पुराने वाला वह भी माइनस करेंगे अब प्रॉफिट आ गया अब सर एच्पी से प्रॉफिट कितने तीन लाक अब पांच लाक पे आपको कि टेक्स देना होगा चलिए सर और एक्जाम्पल देखते हैं कि मैं इसको इधर ले जा रहा हूं चिंता मत करना मुझे क्यूंकि करना है अब आगे सर दो हजार तेईस में कि सर दो हजार तेईस आ गया है यह यह तेईस नीचे करें कि आख आख चलिए दो हजार तेईस यहां करते हैं कि यह इधर कर लेते हैं कि दो हजार तेईस कि सरह पी से लॉप कि चालिस हजा पातकर पातरा है अच्छे सबने तकना मैं पता ही कि चेंज कर ना चाहता हूं था लाक नहीं है करना चाहता हूं नज यह किस में बात करूं आच्छा यह बाइस है हाँ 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 यह बाइस है सर यह कितना 2.5 लेंगा थी पॉइंट 5 कर देता है थी पॉइंट 5 लेंग तो सर आंसर में बदलाव क्या होगा यह भी सर 3.5 हो जाएगा यहां पर प्रॉपिट कितने बचेंगे पचास अजार लॉस कितने का है एक लाग तो अब इससे सेट अफ हो नहीं सकता यह रहां पर दो अप्चन हो सकते हैं मैं पहले अभी एक करा दूआ आपको फिर दूसरा भी आसपेक्ट इसका इधर में करके दिखाऊंगा क्या हो सकता था पहले जितना आपको समझ में आ रहा है चलिए सर यहां पर हम सिर्फ माइनस कितना करें कि पचास अजार यह हो गया जीरो और इससे इंकम कितना था तीन लाख टेक्स किस पर दे देंगे सर तीन लाख मैं समझा रहा हूं अभी मैं इसको आसपेक्ट को लिखे जाऊंगा टेक्स प्लैनिंग के परपस से पहले हम कौन से इंटर फिर किस पर जानने था में इंटर यहां पर जानी सकते क्योंकि हमारा पुराना लॉस है केरी फॉर्फ लॉक कहता है सेम हैड हो ना तो वहां पर आपका इंटर और इंटर वाला कॉंसप्ट नहीं चलेगा है सेम हैड हो तो कुराना पहले या अभी वाला कर ली तो यहाँ टेक्स प्लैनिंग के परपस से पार ministre से कहनु नहीं होना इसका एक और आंसर हो सकता है अगर टेक्स प्लैनिंग कम आसर हो सकता है सर हो सकता है पहले मैं ले लूं कोई उर BUSINESS profit, Sir कितने का BUSINESS profit? 3,500, MINUS कर दू, पहले करी-forward loss, कितने का? बचा कितना? 2,500, अब मैं MINUS करू business, that is business loss, कितने? अब कितना बचा? अब यह 50,000 कौन सा कि इसी साल का लॉस है इसी साल का अब इसी साल का लॉस है और एच पी का प्रॉफिट भी इसी साल का एक लाग का कितने तीन लाग का नाव तो पॉइंट फाइव लेक के आप टेक्स्ट हो गया कि मैं समझाने की कोशिस कर रहा हूं यानि यह वाला देखा जाते एक तरीके से समझ में आ रहा है यानि सर मैं यह बताना चाहता हूं कि अगर पीछे से लॉस आ रहा है ना करेंट येर में सबसे पहले इस लॉस को एब्सॉब करिए से कोई दूसरा है इंकम हो तो वहां पर एक्स लेना है और यह लॉस जो था यहां पर इस वाले अगर ऐसे करेंगे ना तो इसके अंदर केरी फरवर्ड हो जाएगा आपका लॉस कितने कसर और लॉस की उमर होती है कि इतने साल के बाद यह लॉस गौर्वर्मेंट आपको देगा ही नहीं माइनस करने के लिए जैसे नॉर्मली आठ साल होता है ज्यादा मैक्सिमूम तो आठ साल के बाद करी नहीं सकते कुछ के इसमें चार भी है तो आप देखिए तो यह वाला जो आप्शन हमने किया है थोड़ा चेंज करके मैंने बोला मैं आगे जा रहा हूं थोड़ है सेट आफ कर पाए हम इसलिए तो मैं इस वाले को क्या बोलू सर यह वाला हमारा क्या हो गया एक तरीके से गलत हो गया यह वाला गलत हो गया कॉरेक्ट कौन सा माना जाएगा क्या आप यहां पर कोई लॉस केरी फॉरवड करने वाला है नहीं है सर चलिए आ जाएए दो हजार तेइस फिर से एच्पी से प्रॉफिट एक लाए बिजनस से बिजनस से बिजनस से चार रहा है यह लॉस है सर यह यह सिचुएशन है अब क्या होगा बताते हैं इसका अंसर देखिए सबसे पहले इंटर हैड सर एच्पी प्रॉफिट एक लाग और सर एच्पी टू से वन से वन से लॉस कितने का यानि यहां बच गए तीन लाख अब बिजनस से तर यहां भी लॉस अब यहां पर कैरी फॉरवड होगा एच्पी तीन लाख और कैरी फॉरवड होगा बिजनस एक खट्टा पांच लाख नहीं लिख से क्योंकि जब अगले साल जाएगा कैरी फॉरवड अगर मैंने यहां सब्सक्रांस हो सकते हैं सर हम ऐसे कर दें कि यह वाले से पहले इसको सेट अफ कर देते हैं एच्पी को बिजनस से करेंटियर में तो लाउड है लेकिन सेम हैट से पहले इंट्रा अब इसके अंदर देखो मैंने क्या रूल देखो क्या ब्रेक हुआ पहले मैंने कौन सा हैट और यहां पर बीक्या कर रहे हैं कि यानि कहीं अगर आप इसका आंसर बोलते हों आपके बच्चों के चल सकते हैं आप बोल देते हो ना सर हम आगर ऐसा कर ले कैसा कि हम ऐसा करते हैं एच पी एक लाग और पहले बिजनस कर लेते हैं मैं रफली कर रहा हूं दो लाग का लॉस एक लाग का लॉस बच गया बिजनस का और सर एच पी का लॉस बच गया कितने का चार लाग तो बिजनस लॉस एक लाग करी फरवड और एच पी चार पांच ही तो जा रहे हैं क्या समस्या है समस्या है आपने रूल को ब्रेक कर दिया यानि पहले क्या होना चीए और फिर क्या होना चीए चाहे लौस हो चाहे ठीक है न यहां तक समझ में आई बात आपके यानि वंस लॉस केरी फॉरवर्ड जो मैंने लाइन लिखा है और बहुत चोटा होगी है इस घंटे का पता ही नहीं लगता सब चले जाए देखें क्या लिखा था इंट्राहेड इंट्रहेड बैलेंस केरी फॉरवर्ड करण्ट इयर करण्ट इयर मतलब समझ में आया जिस साल प्रॉफिट बगरा कम आया उस साल में तो आप किसी से भी सेट आफ कर लो इंट्रा फिर इसमें इंट्र जा सकते हो लेकिन कर्ण्ट इयर में लेकिन अगर लॉस केरी फॉरवर्ड है तो वह अधर हैट से सेट आफ नहीं होगा मैं इतने सारे एक्जाम्पल में यही समझाने की कोसिस कर रहा हूं ठीक है चलिए और भी एक्जाम्पल देखें अगरे हैं कर पाऊगे रिजिस्टर में भी असे लिख लेंगा दो हजार टॉस थो पिजनस प्रॉफिट पिजनस प्रॉफिट पिजनस प्रॉफिट थी लागव एच पी लॉस एक लाग पचास अजा एच पी प्रॉफिट एच पी प्रॉफिट दो लाग ठीक है पहला बिजनस प्रॉफिट यह चल रहा है चल यह इसका अंसर अलाकि इतना कॉंप्लिकेटिड आता नहीं है मैं तो लिखते जा रहा हूं आपको बस कॉंसेट्स अब बताइए क्या होगा सबसे पहले हमारे क्या है कि पहले बिजनस को ले ले ना थीक है uh business का प्रॉफिट कितना है है रही हैं देखिए पहले हम इंड्रक यह इंट्रक में में हमारे पास पहले क्या बिजनस के अंधर हमारे क्या लाप्स था क्या डो लाफिश चलिए पहले इसको सेट अफ खर तो लेस केरी फॉर्वर्वर्ड लॉस यानि यहां बचा हमारा एक लांक अब सर एच्पी प्रॉफिट एच्पी प्रॉफिट कितने का है और एच्पी से लॉस भी है लेकिन समझदारी क्या है अगर आपका इंट्रा हेड ही कर रहे हो पहले पुराने वाला कर लो क्योंकि उसकी लाइफ क्यूं है चुकि करन्ट यह वाला तो कहीं से हम मूब कर देंगे लेकिन पिछले वाला फिर सेम हेड से ही होता है तो एक थोड़ा सा दिक्कत है तो मैं सबसे पहले करूंगा कैरी फरवर्वर्ड लॉस अब बच्चा कितने का एक लाग का क्या है तो यानि यह एक लाग रुपे इससे सेट अफ कर देंगे क्योंकि यह वाला लॉस कौन सा है कैरी फरवर्ड कुछ बच्चे ऐसे ना सोचे के भाई एक्जामनर को कैसे पता से लिए वही वाला लॉस है रूल यही कहता है इसी से इस साब से चलना है मैं तो एक्जामपल लेके चल रहा हूं तो यह वाला लॉस कौन सा है पिछला बच हुआ है एक लाग ठीक है सर अब यहां बिजनस से कितना प्रॉफिट पड़ा हुआ है यहां से तो लॉस हो गया तो एच्पी से सेट अफ करने के लिए नहीं है एच्पी स से हमारा जो है लॉस कौन सा कि करेंट करेंट में तो कहीं मर्जी तो क्या यहां से सेट ऑफ कर सकता है तो यह हो गया जीरो और यह गया लॉस अब हमारा होगा एच्पी लॉस केरी फॉरवर्ड दो हजार चौविस वाला केरी फॉरवर्ड है पचास हदा और हपी लॉस अलग अलग लिखना होगा एसा नी जोड़ देना कि दो हजार तेईस वाला पिछले साल तेईस वाला आ रहा है ने या गूंग है अराम से मन ठंड़ करके एक वार सांती से देखें कुछ बच्चों को हो सकता है बाद में नूटिंग करने में कन्प्यूजन हो है तो मैं एक काम करता हूं इसको मिटाई देता हूं और इसको अब नूटिंग करने में ठीक रहा है काम के यह क्या था 2.5 ले मैं कुछ भूल गया अच्छी से प्रॉफिट है ने यह था हमारा तीन साड़े तीन एक लाग बिजनस लॉस दहाई लाग इस सारे इग्जामपल को ना इक बार ध्यान से आपको नोट करना पड़ेगा रेजिस्टर पर उसके बाद आपको तो समझ में आ गया आप आंसर बिल्कुल भी नोट मत करिएगा सिर्फ क्या नोट करेंगे आप कोशन कोशन करके खुद करिएगा तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा हाँ इसका मतलब यही है तो मैंने देखो 2000 कब से स्टार्ट के बीस से और इसको माइनस प्लास माइनस ऐसे बिजनस चलता रहता है तो स्पेसिफाइड बिजनस को तीन कैटिगरी में बाट दिया गया है चार कैटिगरी में बीसिकली एक नॉर्मल बिजनस जैसे मैं काम कर रहा हूं जैसे आप मार्केट में दुकानदार देख तो नॉर्मल बिजनस एक है स्पेसिफाइड बिजनस सर स्पेसिफाइड इंकम टेक्स पर कभी देखोगे ना जो पीजी पीव में देखें तो वहां लिस्ट है इनकी जिनका बिजनस का बिल्कुल अलग ही होता है क्योंकि होस्पिटल वगएरा जो होते हैं यह बोलते हैं जितने भी होस्पिटल है सब बोलते हैं चला रहा उसका मालिक नहीं मिलेगा पर इस्कूल भी ट्रस्ट ली तो यह बिजनस के लॉस को सेट आफ करने के लिए इसी टाइप का बिजनस चाहिए वो दूसरे पर्चून के दुखान से सट आफ नहीं होगा अगर मालों एक पर्चून की दुखाने यह फैक्ट्री उससे सेट ऑफ तो दो टाइप के बिजन आप डेली पैसा लगाते हो आई पील में तो यह सारा क्या है इसके अंदर नहीं मैंने एक्जामपल लिया यहां पर बिजनस पर रखा हुआ है शेयर बजार को और बेसिकली शेयर बजार के अंदर भी आपका कोमोडिटी वाला पार्ट क्या होता है जिसके अंदर आप विदाउट फिजीकल मुवमेंट अब बढ़ा दें तो जब हम पढ़ेंगे तो मैं डीटेल में बता हूँगा क्या होता है तो बोला गया कॉमोडिटी वाला जो होगा ना स्पेकुलिटिव बिजनस उसको भी ना त पैसे लगाओ तो वह भी क्या था बिजनस था तो वह बीएक स्पेशल केटिग्री का बिजनस है तो उसके अंदर भी सेट आप देखोगे कुछ बच्चे बोलते हैं सर कैमल रेस भी आ सकता है नहीं वहां पर हो और स्पेसिफाइड क्या है कुछ बच्चे बोलते हैं कि वह कुछ बी होता है वहां पर भी सठ्टा लगता है मुर्गों तेक्स भी सपता है तो नॉरमल बिजनस आपस में घृत इसलिए अलग होता है सेम बोला गया सेलरी और बिजनस से कभी सेट अफ नहीं हो सकता सर क्यों नहीं हो सकता सब की कहानी करेंगे अभी मैं आधी यह दूरी बताऊं तो आपको और लगे आप कुछ बताएं नहीं तो इससे अच्छा कि मैं यहीं पर स्टॉप कर दूँ आप च नहीं से स्टाट केंगे चलेगे